दोस्तों, जब भी हम अपना शेयर्स का पोर्टफोलियो बनाते हैं, इक्विटी मार्केट में जब हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादा हम एलोकेशन अलग-अलग टाइप के शेयर्स में करके चलते हैं। जैसे कि कुछ इन्वेस्टमेंट हम अपनी लार्ज कैप कंपनीज में करते हैं, कुछ ग्रोथ कंपनीज में करते हैं, कुछ डिविडेंड कंपनीज में करते हैं, ऐसे ही कुछ स्मॉल कैप और मिड कैप कंपनीज में भी इन्वेस्टमेंट की जाती है ताकि हमारी जो रिटर्न्स है वो भी अच्छी हो पाए और इसके साथ साथ हमारा पोर्टफोलियो भी डाइवर्सिफाई हो पाए। आज दोस्तों मैं ऐसी ही तीन अलग टाइप की कंपनीज के बारे में बात करने वाला हूं जो कि काफी अच्छी मुझे लगती है, जो आपको आने वाले एक दो साल में अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके दे सकती है। लेकिन दोस्तों ये कंपनीज कंपैरेटिवली रिस्की भी है इन्वेस्टमेंट के लिए, उनसे जुड़े हुए रिस्क के बारे में भी मैं बात करूंगा इस वीडियो में। तो अगर आप इस चीज को समझ के चलिए कि एक आईसीआईसीआई बैंक में इन्वेस्ट करते हैं आप तो रिस्क कम होता है कंपैरेटिवली, रिलायंस इंडस्ट्रीज में इन्वेस्ट करते हैं तो रिस्क कम होता है कंपैरेटिवली, और जो ये तीन कंपनीज पे मैं बात करने वाला हूं यहां पर आपका रिस्क कंपैरेटिवली हाई है, लेकिन जो रिटर्न्स की एक्सपेक्टेशन है वो भी यहां पर ज्यादा हो जाती है। ये कंपनीज ऐसी कंपनीज हो सकती हैं जो आने वाले टाइम में आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स भी जनरेट करके दे सकती है। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं ये तीन कंपनीज कौन सी है जो मुझे लगता है कि आने वाले एक दो सालों में बहुत अच्छी रिटर्न्स आपको जनरेट करके देगी।
तो दोस्तों पहली कंपनी यहाँ पर आ जाती है H F C L limited. इस कंपनी पे डिटेल वीडियो अभी मैंने दो चार दिन पहले डाली थी जब इसका प्राइस 80-82 रुपीज़ के आसपास चल रहा था। आज आप देखेंगे इसका प्राइस 92 के आसपास हो चुका है। उसका रीज़न क्या है दोस्तों कि बहुत अच्छे फ्यूचरिस्टिक कंपनी है ये, लगातार अच्छी परफॉर्मेंस ये कंपनी दिखा रही है और यहाँ पर मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा अच्छा ये परफॉर्म कर सकती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में इस कंपनी के बारे में जानना है तो मैं आपको लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जो डिटेल वीडियो आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। ब्रीफली बात करते हैं तो ये कंपनी काम क्या करती है, ये बना रही है optical fibre cable, optical fibre, wifi systems, microwave radios. तो मेजरली इसका जो काम है वो इसका जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसका है, जो मेजर रेवेन्यू उसका जनरेट होता है। यानी कि दोस्तों ये वो केबल्स होती हैं जिनके थ्रू आपका जो नेटवर्क है, आपका ब्रॉडबैंड है, जो आपका इंटरनेट है वो आता है। तो ये कंपनी जो ब्रॉडबैंड की कंपनीज हैं, जो टेलीकॉम की कंपनीज हैं, उनको ये नेटवर्क प्रोवाइड करती है। ये तारे बिछाती है उन कंपनीज के लिए अलग-अलग जगहों पे और वहां से ये अपना रेवेन्यू जनरेट करती है। नॉर्थ में अगर आप देखेंगे, नॉर्थ इंडिया में जो रिलायंस जियो है उसका जो मेजर यहाँ पर टेलीकम्युनिकेशन का काम है वो यही कंपनी देख रही है। तो ये कंपनी मुझे लगता है आने वाले टाइम में एक अच्छी रिटर्न्स और भी ज़्यादा दे सकती है। हालांकि अगर आप एक साल में देखेंगे 200% के आसपास की रिटर्न ये कंपनी ऑलरेडी जनरेट कर चुकी है इन्वेस्टर्स के लिए, लेकिन मुझे लगता है कि अभी भी बहुत ज़्यादा स्कोप है इस कंपनी में, फ्यूचरिस्टिक कंपनी ये लगती है और मुझे लगता है कि बहुत अच्छी ग्रोथ यहाँ पर आपको इस कंपनी में आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। अब देखिए 10 सालों में 48% की रिटर्न्स, दस सालों में ग्रोथ देखेंगे प्रॉफिट की 37 परसेंट की ग्रोथ, तो बहुत अच्छी ग्रोथ है इसकी। और सबसे अच्छी बात क्या है कि अगर मैं इसके यहाँ पर शेयर होल्डर्स की बात करता हूँ तो अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ इसका शेयर होल्डर देखिए, रिलायंस में भी इसमें चार परसेंट के आसपास खुद भी पैसा लगाया हुआ है। तो रिलायंस इससे अपना मेजर काम भी करा रही है और इसके साथ साथ रिलायंस ने इसमें इन्वेस्टमेंट भी की हुई है। तो लॉन्ग टर्म में मुझे लगता है कि बहुत अच्छी रिटर्न्स ये जनरेट करेगी। पिछले भी कई सालों में इसने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जनरेट की है और मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है कि जब 5G का नेटवर्क आएगा तो धीरे-धीरे और भी ज़्यादा कस्टमर्स इसके पास आएंगे और धीरे-धीरे इसकी जो सेल्स है वो और भी ज़्यादा इंप्रूव आने वाले टाइम में हो सकती है। तो ये एक कंपनी है जो मुझे लगता है कि अगर आप थोड़ा रिस्क ज़्यादा ले सकते हैं, आप high growth high return type companies को देख रहे हैं, आप वेरी हाई रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर हैं, तो ये एक कंपनी है जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरी कंपनी दोस्तों आ जाती है नज़ारा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। ये कंपनी अभी रिसेंटली ही मार्केट में लिस्ट हुई थी एक डेढ़ साल पहले। ये कंपनी दोस्तों करती क्या है, ये कंपनी कुछ अलग काम में है, यहाँ पर ऐसी कंपनीज बहुत ज़्यादा इंडिया में लिस्टेड नहीं है। ये गेमिंग कंपनी है, ये मोबाइल के गेम्स, ये नेटवर्क के अलग-अलग टाइप के गेम्स जनरेट करती है। अब अगर यहाँ पर देखेंगे नज़ारा टेक्नोलॉजी दोस्तों यहाँ पर डाइवर्सिफाइड गेमिंग में है, उसके साथ स्पोर्ट्स मीडिया प्लेटफॉर्म में है। तो आप देखेंगे इंडिया के अलावा ये और ग्लोबल मार्केट्स में भी इसका काम चल रहा है, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका और ई स्पोर्ट्स इंटरैक्टिव गेमिंग जैसे यहाँ पर कामों में ये लगी हुई है। तो बहुत अच्छी रिटर्न्स ये जनरेट कर रही है लगातार, डेट फ्री कंपनी है, सबसे अच्छी बात क्या है। और दोस्तों देखिए सर्विस इंडस्ट्रीज की कंपनी है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा कैपिटल इनको लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब इस कंपनी में रिस्क क्या है कि ये जो काम है ये बहुत ज़्यादा समझ लोगों को नहीं आता है, बहुत ज़्यादा रिसर्च इस पे नहीं हुई है, तो मार्केट को इसका पी कितना डिसाइड करना है वो अभी मार्केट को समझ नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर पी आपको इसका देखकर काफ़ी ज़्यादा लग सकता है, 300 के आसपास इसका पी अभी चल रहा है। तो ये एक ऐसी कंपनी है जिसको आप ज़रूर अपने रडार में रखें, अपने वॉच लिस्ट में इसको ज़रूर ऐड करें। लगातार इसकी जो आप प्रॉफिटेबिलिटी है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे लगातार इसकी प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर ग्रो होती हुई दिख रही है। आप यहाँ पर देखेंगे सेल्स की अगर हम बात करते हैं, सेल्स इसकी दोस्तों लगातार इंप्रूव हो रही है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि सिंस ये कंपनी नए काम में है, आर एन डी के काम इसमें बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो इसके जो एक्सपेंसेस हैं वो भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो अगर आप सेल्स के एंगल से देखेंगे लगातार अच्छी ग्रोथ आपको सेल्स में देखने को मिल रही है। आप देखिए मार्च 2016 में 211 करोड़ के आसपास की सेल इसकी हुआ करती थी, वहीं मार्च 21 में 454 करोड़ के आसपास की सेल इसकी हो चुकी है। लेकिन जैसे जैसे इसकी सेल्स बढ़ रही है तो ये अभी सिंस एक बहुत ही ज़्यादा नई कंपनी है तो ये एक्सपेंसेस भी उसी हिसाब से अपना आर एन डी पे कर रही है, क्योंकि ऐसी कंपनीज को लगातार नए नए गेम्स डेवलप करने हैं, नए नए टेक्नोलॉजीज पे काम करना है, ताकि वो जो गेम्स है उसको आज के टाइम से इंटरेक्टिव बनाया जा सके। तो आप यहाँ पर देखेंगे एक्सपेंसेस भी इसके लगातार बढ़ रहे हैं। तो आपको वो चीज़ समझ कर चलनी है कि ये थोड़ा रिस्क हो सकता है इस कंपनी में। अगर इस कंपनी ने जो चीज़ों पे आर एन डी की, जहाँ पर इसने डेवलपमेंट की, वहाँ पर इसको अच्छी बेनिफिट देखने को मिला, तो आपका जो शेयर प्राइस है उसमें आपको अच्छी रिटर्न्स देखने को मिल सकती है।
और लेकिन अगर ये कंपनी आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, जो इसने आर एन डी में पैसा लगा रही है, जो ये नए नए अलग अलग गेम्स जन बना रही है, जो उसको एडवर्टाइजमेंट मिल रहे हैं, उसको ये उस हिसाब से डेवलप नहीं कर पाई, तो आपको वहां पर उस रिस्क को समझकर इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है। आप देखिए एक साल में इसका जो ग्रोथ है सेल्स की 84% की है, पाँच सालों में 17% की है। वहीं अगर आप प्रॉफिट देखेंगे, प्रॉफिट में डी ग्रोथ पाँच सालों में हुई है। उसका रीज़न यही है कि जैसे जैसे ग्रो हो रही है ये कंपनी, वैसे वैसे ये आर एन डी पे ज़्यादा पैसा इसको लगाना पड़ता है, तो वो चीज़ की वजह से यहाँ पर आपको दिख रहा है। एक साल में देखिए आप 500% की ग्रोथ इसके प्रॉफिट में हुई है। उसका रीज़न दोस्तों आपको समझना पड़ेगा कि सिंस ये एक ऑनलाइन गेमिंग टाइप प्लेटफॉर्म की कंपनीज हैं, तो जितना ज़्यादा यहाँ पर ऑनलाइन गेमिंग में इनको एडवर्टीजमेंट मिलेगी उतना ज़्यादा इसको प्रॉफिट होगा। तो प्रॉफिटेबिलिटी अगर इसकी बढ़ेगी तो आप देख सकते हैं बहुत मैसिवली भी प्रॉफिटेबिलिटी इसकी बढ़ सकती है। लेकिन एक जो रिस्क इसके साथ जुड़ा हुआ है वो यही है कि हो सकता है फ्यूचर में जो प्लान करके ये कंपनी इन्वेस्ट करे, जहां पर ये पैसा लगाए, वो उस एंगल से इसको जनरेट ना हो। तो वो चीज़ समझ के आपको इसमें इन्वेस्ट करनी है। कंपनी के काम के हिसाब से मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में एक अच्छी कंपनी ये साबित हो सकती है। बस आपको इसको अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करना है, इसको देखते रहिए। इसका प्राइस अगर अच्छा खासा करेक्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तीसरी कंपनी दोस्तों आ जाती है एमटीआर टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। तो ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा यूनिक काम में है। इस कंपनी के बारे में अगर हम बात करते हैं, करती तो ये मैन्युफैक्चरिंग है। वैसे देखा जाए, देखने में लगता है कि ये एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, मशीन इक्विपमेंट्स, असेंबलीज, सब असेंबलीज, ऐसे कामों में ये कंपनी लगी हुई है। लेकिन आप ये देखिए ये किन सेक्टर्स को प्रोवाइड करती है। एनर्जी सेक्टर जो आने वाले टाइम में बहुत अच्छी रिटर्न्स जनरेट कर सकता है, nuclear sector, space, aerospace, defence, तो ये ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पर बहुत ज़्यादा आपको एंट्री बैरियर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहां पर अगर आप देखेंगे 26% रेवेन्यू उसका न्यूक्लियर सेगमेंट से जनरेट होता है, स्पेस सेक्टर से 21% और क्लीन एनर्जी सेक्टर से 50% यहां पर इसका रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। तो दोस्तों ये तीनों जो सेक्टर हैं, क्लीन एनर्जी की बात करते हैं, आने वाले 10-20 सालों में गवर्नमेंट हमारी बहुत ज़्यादा इंसेंटिव्स ला रही है क्लीन एनर्जी के लिए। जो क्लीन एनर्जी की इंडस्ट्री है वो आने वाले टाइम में ग्रो होने वाली है और उसके साथ साथ इस कंपनी का बिजनेस भी ग्रो हो सकता है। वहीं दोस्तों न्यूक्लियर सेगमेंट और स्पेस और डिफेंस सेगमेंट एक ऐसा सेक्टर है जहां पर बहुत सारी कंपनीज इन्वेस्ट नहीं कर सकती। ऐसा नहीं है कि कोई भी दूसरी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू करेगी और उनका जो सामान है, उनकी जो मशीनरी है वो बिक जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर इसके क्लाइंट्स पे अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए ISRO, defence research and development organisation यानी कि DRDO, Indira Gandhi centre for atomic research, ऐसी जो कंपनीज हैं वो इसके क्लाइंट है। उसके अलावा आप देखेंगे HAL, BHEL, Bharat dynamics, तो इसके जो क्लाइंट्स हैं वो ऐसे क्लाइंट्स हैं जो बहुत ज़्यादा यूनिक काम में हैं और एक स्पेशलाइजेशन चाहिए होती है ऐसे कामों को करने के लिए, तो वो चीज़ इस कंपनी के लिए बहुत पॉजिटिव बात है। तो बहुत मुश्किल है कि ये जो इसके अभी क्लाइंट्स चल रहे हैं वो क्लाइंट्स इसके बदलेंगे, क्लाइंट्स ऐड हो सकते हैं, लेकिन जो अभी एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स हैं उनका इसके साथ बने रहने की बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रोबेबिलिटी है। तो वो एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ है कि ये जिस काम में वहाँ पर एंट्री ऑफ बैरियर बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर दोस्तों इसके हम सेल्स की बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर, तो आप यहाँ पर भी देखेंगे सितंबर 21 में हाईएस्ट एवर सेक्टर यहाँ पर इसकी दिख रही है। प्रॉफिट इसका सबसे ज़्यादा सितंबर 21 में दिख रहा है। प्रॉफिट्स अगर आप यहाँ पर देखेंगे लगातार ग्रोथ इसके प्रॉफिट्स में आपको देखने को मिलेगी। हर साल में अगर आप देखेंगे लगातार ग्रोथ है। मार्च से देखिए आप 81, 101, 157, 184, 214, देन उसके बाद 246, तो लगातार ग्रोथ इस कंपनी में देखने को मिल रही है जो काफ़ी कम कंपनीज में आपको देखने को मिलती है। सेल्स की ग्रोथ लगातार कंटिन्यूअसली देखने को मिल रही है। प्रॉफिट की ग्रोथ देखिए 5 सालों में 203% की, 10 सालों में भी 41% की, और यहाँ पर आप अगर सेल्स की ग्रोथ भी देखेंगे 5 सालों में 25% की, तो बहुत कम अच्छी कंपनी है दोस्तों, मुझे लगती है long term में अच्छी रिटर्न्स जनरेट कर सकती है। लेकिन इस कंपनी के साथ भी एक वही दिक्कत मुझे लगती है कि सिंस ये कंपनी अलग टाइप के काम में है, बहुत ज़्यादा मार्केट में अभी समझ नहीं आ रहा कि इस कंपनी को क्या पीई दी जाए, तो यहाँ पर प्रॉफिट अर्निंग रेशियो इसकी थोड़ी हायर साइड पे दिखती है 132 के आसपास। तो ये कंपनी को भी आप अपने रडार में ज़रूर रखिए, long term में ये अच्छी रिटर्न्स जनरेट करेगी, बहुत अच्छी कंपनी ये अपने सेक्टर में मुझे लग रही है। तो ये दोस्तों तीन कंपनीज हैं जो हाई रिटर्न दे सकती है आपको आने वाले 1-2 सालों में, लेकिन इनसे जुड़े हुए रिस्क पे भी हमने बात की है। तो अगर आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ये भी समझ के ही इन्वेस्ट करना है कि वो कंपनी के साथ रिस्क क्या-क्या जुड़े हुए हैं, और उसके बाद ही आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करें। और दोस्तों कभी भी stock market में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लें। वीडियो हेल्पफुल लगी हो, इससे आपकी नॉलेज बढ़ी हो, तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।